नमस्कार दोस्तों, मैं सत्या बील और आपको जय जोहार मैं सत्या बील दीपक कोबरामेन के यूटव चैनल पर आप सबका तह दिल से स्वागत करता हूं साथियो जोगता हैं और कि आज आपको दीपक कोबरामेन कि महाद्म से कुछ एक से जानकारे देना चाहता हूं, जो बहुत ही हमार लिए लाब जाएक है, फायद मन्द भी है, तो कुछ लोगों को पता होगा और किसी को नहीं पता है, तो आप ये वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखे, आपको अच्छी जानकारे मिलेगी, आपको पताना चाहता हूं दोस् ये खुंबी, इसको हम हमारी बादमेर की बादमेर की खुंबी कहते हैं, और हिंदी में इसका नाम मस्रूम है, तो दोस्तों ये इसका ना तो कोई बीज होता है, और ना कुछ भी होता है, लेकिन परकरते की दयन से पताने कैसे उग जाती है, देखिए इसको गोर से, तो य यह यह उगती है शरफ बारिष के मौसम dwini जून आजलाय में अगस्त में होती है तबी यह उगती है अच्छी गरजन ओ बारिष और बार इसके दूसरे दिन अच्छी दूप या गर्मी हो तब ही यह जमीन से है जो इस परकार से बाहर निकलती है और इसका बीज वगेरा कुछ भी नहीं होता है और ना जाने कैसे उगती है इसका कमाल है परकति का कमाल है जो यह उग जाती है और यह एमारे सहिद के लिए और सप्पै वह लाब्राप का लाबदा एक चीज एक चीज अज किसी आप में एसके टेक्नोलोजी के माद्य में से खथया जाती इसको उगाई भी जाती है तो यह अलग होती है आइपरिड होती है इसका लाब नहीं होता है, इसका लाब होता है, इसका लाब होता है, इसका लाब होता है, उसमें नहीं होता है, तो दोस्तों यह ज़्यादा तर रेगिस्तान में यह उगती है, बारिस के मोसम में, यह देखे, और रेगिस्तान बालु जमीन होती है, जो वहें पर यह उगती ह इसके बारे मैं आपको बताना चाहता हूं इसकी सबसे पहले जब कच्ची होती है उगने के बागते की सब्जी नहीं है जैसे की सब्जी आपका ओआ बंज है पकी भी नहीं तो इसकी सब्जी कैटासर बहुत शादिश्ट सब्जी इसकी अगर अगरoso पकने के बाद में इसके अंदर पाउडर बनता है वो पाउडर होता है पीले कलर का वो पाउडर अगर हम माखन के साथ चुटकी बर मिला करके नियमित रूप से अगर खाए तो अमारे जोडो का दर्द बादन का दर्द ये काफी अद तक ठीक हो जाता हो कभी दर्द नहीं हो दूसरी बात है इसका फाइदा ये है कि इसके आप पाउडर को अगर मनलोग किसी इनसान की आप पसू की अड़ी फैक्चर हो जाती है क्रेक हो जाती है तो अगर उसको ये इसका पाउडर है जो माखन के साथ मिला के खिलाने से ओड़ी जो जल्दी से जुड़ जाती है और तो दर्ब बिल्कुल ठीक हो जाएगा और हड़ी है वो भी जल्दी से जल्दी जुड़ जाएगी तो इसका ये बहुत ही अच्छा फाइदा है दोस्तों और ये परकर्ति के देन है ये बिना बीज के ही उगती इसका बीज बगरा कुछ नहीं होता है और ये अपने आप पता आपको और भी अच्छे जनकरिया मिलती रहेगी और हर प्रकार की आपको जनकरिया मिलती रहेगी वने समंदीत जिसे वने जीवू के बारे में हर प्रकार की बहुत ही आपके फायदे के लिए अच्छे जनकरिया मिलती रहेगी आपको तो आप अमरे चैनल को जरूर करें दोस्तों और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हर परकार की जानकारी मिलती रहे और लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ सेहर भी करें और बहुत ही अच्छी जानकारी मिलती रहेगी आपको और जल्दी अगले वीडियो में हम लाएंगे आपके करें और सेल भी करें तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंतक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत जोहार आपको